Hello students, welcome in online agriculture e platform. Students, आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से आई हुई नई वैकेंसी और उसके बाद में कुछ अन्य वैकेंसीज के बारे में भी बात करेंगे। स्पेशली Horticulture के स्टूडेंट्स के लिए अभी करंट में, वर्तमान में और कौन-कौन सी वैकेंसीज है जिनके लिए वो प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से 28/12/2023 यानी आज के दिन एक असिस्टेंट डायरेक्टर Horticulture की पोस्ट के लिए यानी सहायक संचालक उद्यान के पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। ठीक है, पद का नाम क्या है? असिस्टेंट डायरेक्टर Horticulture यानी सहायक संचालक उद्यान। इसके 9 पद है वो सर्जित हुए हैं। अब ध्यान दीजिए, आप सोचेंगे कि ये पद तो बहुत कम है, लेकिन आप गौर करिए ये पद है कौन से? असिस्टेंट डायरेक्टर Horticulture के हैं, यानी बड़े रुतबे वाली जॉब है और बड़ी जॉब के अंदर पोस्टें क्या होती है, कम ही होती है। ठीक है, तो इसमें टोटल कितनी पोस्ट आई है? 9 पोस्ट आई है। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है? MSc Horticulture। क्वालिफिकेशन क्या है? MSc Horticulture। अब एमएससी Horticulture तो ठीक है, अब अदर स्टेट वाले स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि अदर स्टेट एलिजिबल है या नहीं है। अदर स्टेट के स्टूडेंट्स भी बिल्कुल एलिजिबल है। अदर स्टेट के स्टूडेंट भी इस पद के लिए, इस वैकेंसी के लिए बिल्कुल एलिजिबल है, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। अब अपने बात करें इसके आवेदन कब स्टार्ट होंगे। आप कभी ये मत देखा करें कि नंबर ऑफ पोस्ट है वो कम है, आपको तो एक ही सीट चाहिए, आपको 9 से क्या मतलब है ना, आपको तो एक ही पे बैठना है ना, 9 पे थोड़ी बैठ पाओगे एक साथ। तो इसके जो ऑनलाइन जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो रहे हैं 14 फरवरी 2024 से और 13 मार्च 2024 तक आप फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी पोस्ट है उनका विवरण दिया हुआ है। हाँ, एक चीज ध्यान रखें, अदर स्टेट वाले स्टूडेंट हमेशा जनरल से फाइट करते हैं ना, जो जातिगत रिजर्वेशन का फायदा मिलता है वो हमेशा ही स्टेट के जो मूल निवासी होते हैं उनको मिलता है। अब हम बात करें पद के नाम की तो बात होगी, विभाग का नाम होगा उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग, और जो श्रेणी होती है वो राजपत्रित यानी द्वितीय श्रेणी होती है, पद स्थायी है और वेतनमान जो है वो 5400 पे ग्रेड के साथ है ना, 5400 पे ग्रेड यानी 15,600 से 39,100 रुपए प्लस 5400 पे ग्रेड है। ठीक है, यानी अच्छा पद है। और इसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगा है वो आपसे मांगा है एमएससी Horticulture, स्नातकोत्तर है ना, तो एमएससी Horticulture इसके लिए एलिजिबिलिटी है। अब हम बात करें आयु सीमा की, तो आयु सीमा कम से कम 21 वर्ष और अधिकतम है वो 40 वर्ष। देखो, जो जातिगत आरक्षण के अनुसार या जो डिसेबिलिटी के स्टूडेंट्स होते हैं उनको जो सामान्य छूट मिलती है वो मिलती मिलती है, इसके पूरे पीडीएफ में दिया हुआ है। आपको पीडीएफ चाहिए तो Online Agriculture टेलीग्राम पर अवेलेबल है, Online Agriculture टेलीग्राम है उस पर अवेलेबल है, पूरा पीडीएफ डाल दिया तो वहां आयु सीमा की छूट भी आप देख सकते हैं। आयु की जो गणना है वो एक एक दो हजार चौबीस के आधार पे होगी। एक जनवरी 2024 यानी 1 जनवरी 2024 को कम से कम आयु 21 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु है वो 40 वर्ष होनी चाहिए। अब जाहिर सी बात है कम वाली का तो कोई लफड़ा ही नहीं रहता है कि अगर एमएससी मांगा है तो 21 वर्ष से कम का सवाल ही पैदा नहीं होता, बात अधिकतम आयु की होती है और जो आयु में छूट होती है वो अधिकतम सीमा के अंदर ही होती है। अब नेक्स्ट अपने बात करें इसमें किस पैटर्न से क्या है एग्जाम होना है। इसमें एक तो आपका जो सबसे पहला जो एग्जाम होगा वो तो जनरली जिसमें वास्तुनिष्ठ पर्सन आते हैं, एमसीक्यू आते हैं, यानी ऑब्जेक्टिव एग्जाम होता है वो होता है, है ना। एक तो होगा आपका रिटर्न, रिटर्न बोले तो ऑब्जेक्टिव है ना, जिसमें एमसीक्यूज रहते हैं ना, ऑप्शन टाइप क्वेश्चन रहते हैं। पहले तो आपका एग्जाम होगा एमसीक्यू वाला, यानी जिसको आप रिटर्न बोल देते हैं। तो सबसे पहले तो आपका होगा रिटर्न एग्जाम, है ना, जिसके अंदर एमसीक्यू यानी वास्तुनिष्ठ पर्सन वाला पैटर्न रहेगा, ओएमआर सीट पे होगा, है ना, कंप्यूटर बेस्ड नहीं होगा, ओएमआर सीट पे ही होगा। और इसके अंदर कम से कम 40% क्वालिफिकेशन मार्क्स है वो जरूरी है, और जो एससी एसटी है उनके लिए 30% क्वालिफिकेशन मार्क्स होते हैं वो जरूरी होते हैं, यानी इसको क्वालिफाई तो करना पड़ेगा। फिर होगा इंटरव्यू। अब जो ये आपका रिटन एग्जाम हुआ है और इंटरव्यू हुआ है, इनकी मेरिट से सिलेक्शन होगा। जो आपका रिटन एग्जाम हुआ है और इंटरव्यू हुआ है उन दोनों के मेरिट से ही क्या है इसमें सिलेक्शन होगा। बहुत अच्छी पोस्ट है, अगर आप एमएससी Horticulture से हैं तो इसके लिए आप तैयारी है वो स्टार्ट कर दें। अभी कुछ दिन पहले एक वैकेंसी आई थी, मैं आपको बता देता हूं, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड यानी नेशनल Horticulture बोर्ड, उस वैकेंसी के बारे में अभी इतनी ही जानकारी की बात करेंगे क्योंकि अभी उसमें इतनी ही जानकारी दी गई है। जल्द ही उसके सिलेबस के बारे में भी बताया जाएगा और भी जो जानकारी है वो जल्द ही नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाएगा। जितना नोटिफिकेशन में आपको जानकारी देनी चाहिए थी वो उतनी मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है। बस आपको ये बताना था कि आप तैयारी में जुटे रहें। 2024 का साल है वो आपको क्या है ऑफिसर और डायरेक्टर कुछ ना कुछ बना के ही जाएगा। चलिए अब Horticulture वालों के लिए मैं बता देता हूं, वैसे तो आपको पहले से ही जानकारी और मैंने इसका पहले भी डिस्कस किया था। नेशनल Horticulture बोर्ड, यहां पे एक इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं, इसलिए मैं यहां पे क्या है इस वैकेंसी का भी जिक्र कर रहा हूं। National Horticulture board senior horticulture officer की जो पोस्ट आई हुई है, नेशनल Horticulture बोर्ड के अंदर सीनियर Horticulture ऑफिसर की जो पोस्ट आई हुई है, आपको पता होगा कि टोटल 25 पोस्ट है वो आपकी आई हुई है। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है? Qualification BSc agriculture, horticulture, food technology, post harvest technology, agriculture economics, agriculture engineering, food science, इनके अंदर किसी का ग्रेजुएशन है तो इसके लिए एलिजिबल है। वो बात अलग है कि Horticulture के अलावा दूसरे सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स है वो भी एलिजिबल है, लेकिन सिलेबस जो है मेन सब्जेक्ट का सिलेबस है उसमें पूरे का पूरा Horticulture है, है ना। जो मेन सब्जेक्ट का सिलेबस है उसमें पूरे का पूरा Horticulture है। तो जाहिर सी बात है इसका जो बेनिफिट है वो किसको मिलेगा? बीएससी Horticulture वालों को या जिन्होंने एमएससी Horticulture से कर रखा है उनको ही उस चीज का बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि पूरे का पूरा सिलेबस है वो Horticulture का है। और आपको पता है Horticulture में नंबर ऑफ क्रॉप्स और जो सिलेबस है वो बहुत ब्रॉड है। तो जिनका ग्रेजुएशन और जिनका मास्टर है वो Horticulture से हो रखा है उनके लिए ही एग्जाम है वो काफी आ, आसान पड़ेगा, बाकी तो मुश्किल होगा ही होगा। ठीक है, इसके फॉर्म मैंने आपको इस वैकेंसी के बारे में पहले ही बता दिया था, 16 दिसंबर 2023 से स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन जिन स्टूडेंट्स को पता नहीं है वो फॉर्म डाल दें, 5 जनवरी 2024 तक इसके फॉर्म है वो भरे जाएँगे। ठीक है, अब देखो एक चीज बता देते हैं आपको, जो आपका असिस्टेंट डायरेक्टर Horticulture वाला मध्य प्रदेश की जो पोस्ट है उसका भी सिलेबस Horticulture का सेम सीनियर Horticulture ऑफिसर के जैसा ही होगा। और जो सीनियर Horticulture ऑफिसर है नेशनल Horticulture बोर्ड का, उसका जो हमारा कोर्स है वो लॉन्च हो चुका है। और आपको ही पता है जो क्वालिटी है वो हम आपको बेहतरीन हमेशा से प्रोवाइड करवाते आए हैं, इसमें भी बेहतरीन क्वालिटी के साथ है ना, क्योंकि Horticulture तो मेरा सब्जेक्ट भी है बीएससी और एमएससी का। तो ये कोर्स हमने सीनियर Horticulture ऑफिसर का लॉन्च कर दिया है, जिसमें आपको कंप्लीट सिलेबस के अनुसार रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेगी, कंप्लीट बुक्स बाय पोस्ट आपके एड्रेस पे जाएगी, कंप्लीट पीडीएफ नोट्स एप्लीकेशन पर अवेलेबल रहेंगे, मॉक टेस्ट आपको टॉपिक वाइज और फुल लेंथ दोनों ही प्रोवाइड करवाए जाएँगे। इसके अलावा समय समय पर आप लोगों को डाउट सेशन है वो भी दिए जाएँगे। और ये पैकेज मात्र सिक्स थाउजेंड रुपीज का है, ये पैकेज मात्र सिक्स थाउजेंड रुपीज का है। आप इसे Online Agriculture एप्लीकेशन से एक्सेस करेंगे। कौन सी एप्लीकेशन से? Online Agriculture एप्लीकेशन से एक्सेस करेंगे। और ज्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। कोर्स आप एक्सेस कर सकते हैं Online Agriculture एप्लीकेशन पे, वहां पे आपको इस कोर्स से सर्च करोगे तो ये कोर्स है वो मिल जाएगा। कंप्लीट कोर्स किया वो करवाया हुआ है और Horticulture में इससे मतलब बेहतरीन कोई नहीं करवा पाएगा, क्योंकि हमने इसको पूरा मन लगाकर क्या है डिजाइन किया है। तो ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। बस आप लोगों से मैं आपको आखिरी में यही बात कहना चाहता हूं कि 2024 के अंदर Agriculture, Horticulture या जो भी एलाइड सेक्टर है उनमें बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है। आप सिर्फ तैयारी करते रहें। 2024 का साल है वो आपको सरकारी नौकरी देने वाला साल है। Best of luck, thank you.